Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है। हम कल कर रहे थे क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर फाइव, टॉपिक है हमारा बेटा कंटिन्यूटी एंड differentiability, एंड uh, हमने इसमें कुछ क्वेश्चंस आपको कराए थे। तो आज आपकी बारी है, बताइए किस किस क्वेश्चन में आपको बच्चों डाउट आया है। कोई भी क्वेश्चन स्टार्ट से लेके एंड तक बताइए, कोई डाउट है किसी क्वेश्चन बेटा? सब आपने कर लिए हैं? चलिए ठीक है, तो अब हम अगली एक्सरसाइज की ओर चलेंगे, बट उसके पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, उसको देख लीजिए आप लोग कि अगर आपके पास मतलब एल्जेब्रा ऑफ कंटिन्यूअस फंक्शन एक तरीके से एक छोटा सा टॉपिक है, उसको यहाँ पे मैं डिस्कस करता हूँ। टॉपिक है एल्जेब्रा ऑफ कंटिन्यूअस फंक्शन, ठीक है। तो यदि आपके पास कोई कंटिन्यूअस फंक्शन है तो किस तरीके से आप दो फंक्शन को देख सकते हैं। देखिए सपोज आपके पास एक फंक्शन है एफ एक्स और दूसरा फंक्शन है जी एक्स। एफ एक्स भी कंटिन्यूअस है और जी एक्स भी कंटिन्यूअस है। तो बेटा एफ एक्स और जी एक्स दोनों कंटिन्यूअस हैं, तो रूल ये कहता है कि दोनों फंक्शन का समेशन भी कंटिन्यूअस होगा। It is also continuous, मतलब continuous plus continuous equals to continuous. अगर दोनों को आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे, so this will be f x minus g x, this will also a continuous function. दोनों को प्रोडक्ट कर देंगे, so f x into g x is also a continuous function. Clear है बेटा? And f x upon g x, ये अगर दोनों इंडिविजुअली कंटिन्यूअस हैं तो ये भी कंटिन्यूअस होगा, provided g x is not equal to zero. G x zero नहीं होना चाहिए, उन जगहों पर ये कंटिन्यूअस होगा। क्लियर है? तो इस पर एक क्वेश्चन आपकी एनसीईआरटी में आता है, वो मैं आपको बता देता हूं। एग्जाम्पल, आपके पास है function f x equal to sine x plus cos x. कहेगा बताइए कि क्या ये कंटिन्यूअस है? तो देखिए यदि हम देखें तो ये दो फंक्शन से मिलके बना है। एक इसको आप एफ वन एक्स ले लो और इसको आप एफ टू एक्स ले लो, ठीक है। तो एफ वन एक्स और एफ टू एक्स में देखिए आप यदि एफ वन एक्स का ग्राफ बनाएं साइन एक्स का, तो साइन एक्स का ग्राफ इस तरीके से जाता है।
और ये बेटा थ्रू आउट कंटिन्यूअस है एक्स में। एफ़ वन एक्स और you can say sine x बेटा ये थ्रू आउट कंटिन्यूअस है। ओके इसका डोमेन क्या होगा? X belongs to minus infinity to plus infinity जिसे आप x belongs to all real number भी कह सकते हैं। अब इसमें ये थ्रू आउट कंटिन्यूअस है। क्यों बेटा, है कि नहीं है बोलो? ये साइन एक्स का ग्राफ है, ठीक है? सो एफ़ वन एक्स बन गया। अगर आप एफ़ टू एक्स का ग्राफ बनाएँ तो देखिए कॉस ज़ीरो की वैल्यू वन होती है मतलब ये यहाँ से स्टार्ट होगा। और इस तरीके से ये भी इन्फानाइटली मूव करता जाएगा। तो आपने देखा ये फ़ंक्शन भी कंटिन्यूअस है और ये वाला फ़ंक्शन भी कंटिन्यूअस है। ओके बेटा? सो हमारे पास क्या फ़ंक्शन बनेगा? F1x भी कंटिन्यूअस है और f2x भी कंटिन्यूअस है। ओके ये भी आर में कंटिन्यूअस है और ये भी आर में कंटिन्यूअस है means in all real number. तो बेटा जो नया फ़ंक्शन इन दोनों के समेशन से मिलेगा that will also be a continuous function. Clear कि not clear? Okay, so this is all about continuity of a function. तो क्लियर बेटा, आप लोगों को कोई डाउट तो नहीं है ना फ़र्स्ट एक्सरसाइज में? पक्के से ना? चलिए बड़ी अच्छी बात है, अगर आपको डाउट नहीं आया है तो ये बहुत अच्छी बात है। बेटा आपने दूसरे डिवाइस से फिर से जुड़ना चाहा क्या? हेलो, तो इसको मैं एडमिट कर दूँ क्या? ओके, हेलो चेक, अब ठीक है बेटा? ओके गाइस, तो देखिए अब हमारे सामने है एक्सरसाइज 5.2। अब हम एक्सरसाइज 5.2 करने जा रहे हैं और एक्सरसाइज 5.2 में हमारे सामने दो चीजें आने वाली हैं। पहली चीज क्या आने वाली है बेटा? पहली चीज तो हमारे सामने आने वाली है, टॉपिक है जिसका नाम है differentiability. ओके, differentiability. तो differentiability का मतलब क्या होता है? Differentiability का मतलब है to check whether a function is differentiable और नॉट.
क्या एक फ़ंक्शन डिफरेंशिएबल है या नहीं है? Okay, at a given point, at a given point क्या कोई फ़ंक्शन डिफरेंशिएबल है या नहीं है, इस चीज को चेक करना। बच्चों डिफरेंशिएशन करने का मतलब क्या होता है? अगर किसी चीज का कोई आपके पास फ़ंक्शन है तो y is equal to f x आपके पास फ़ंक्शन है। अगर आप इसका x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, मतलब आप इसके आगे d by D x लगा रहे हैं y के आगे, और d by d x आप एफ़ एक्स के आगे लगा रहे हैं, इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है d by d x f x का करने का मतलब to draw a tangent, to draw a tangent at a point and find its slope, and find its slope. जी हाँ बच्चों, dy by D x का मतलब होता है dy by D x किसी पॉइंट पर, ओके सपोज आप dy by D x निकाल रहे हैं at x equal to a, इसका मतलब x equal to a पर डेरिवेटिव, या ये कह सकते हैं आप slope of tangent at x equal to a. So this means slope of tangent at x equal to a. मतलब डिफरेंशिएशन का मतलब कर, करने का मतलब होता है कि किसी पॉइंट पर आप पहले टेंजेंट खींचोगे और उसके बाद उसका स्लोप निकालोगे। चलो फॉर एग्जांपल दिखाता हूं मैं आपको। ये एक फंक्शन है आपके सामने, ये एक फंक्शन इस तरीके से ग्राफ जा रहा है। आपसे कहा गया कि आप इस पॉइंट पर डिफरेंशिएशन करो, ये फंक्शन है आपके पास, आप इस पॉइंट पर डिफरेंशिएशन करना चाह रहे हो, मतलब आप क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर, the name of this point is x equal to a, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर आप सबसे पहले टेंजेंट खींचोगे। ये आपने टेंजेंट खींच दी, ये खींच दी टेंजेंट। अब इस टेंजेंट का एंगल कितना आ गया, थीटा। तो जो dy by D x निकलेगा किस पॉइंट पर, x equal to ए पर, वो निकलेगा टेन थीटा। तो पहली चीज, आप अगर टेंजेंट खींच पाओगे तब आप स्लोप निकाल पाओगे। अब मैं आपके सामने एक फंक्शन दे रहा हूं, अब आप देखिएगा कि क्या आप उसके उस गिवन पॉइंट पर आप टेंजेंट खींच सकते कि नहीं खींच सकते। ये देखिए, ये एक फ़ंक्शन है आपके पास। ओके, और मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि बताइए इस पॉइंट ए पर ये डिफरेंशिएबल है या नहीं है? तो आप ध्यान से देखिए, पॉइंट ए पर ये जो एज मिल रहा है, ये जो पॉइंट ए पर एकदम शार्प एंड मिल रहा है। अब इस पर यदि आप टेंजेंट खींचेंगे तो कैसे खींच सकते हैं? ये भी टेंजेंट हो सकती है, ये भी टेंजेंट हो सकती है, ये भी टेंजेंट हो सकती है। मतलब इस पर इनफाइनाइट लाइंस जा रही हैं। मतलब किसी को भी टेंजेंट कहना सही नहीं है, या इनफाइनाइट टेंजेंट कभी एग्जिस्ट नहीं कर सकती है। मतलब इस पॉइंट पर आप अपने फ़ंक्शन का डेरिवेटिव नहीं बता सकते, तो ये पॉइंट कहलाता है पॉइंट ऑफ़ not differentiability. सरल भाषा में बात की जाए तो मैथमेटिक्स में जितने एजेस शार्प होते हैं किसी फ़ंक्शन के, उन पॉइंट पर फ़ंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होता है। और कहाँ नहीं होता है? एंड पॉइंट पर। जैसे ये एक एंड पॉइंट है। अब मैं बोलूँगा इस पर टेंजेंट खींचो तो ये ये क्या टेंजेंट है? इतनी सारी लाइंस जा सकती हैं जो टच करके जाएँ, because tangent मतलब टच करके जाएँ भाई लाइन, तो there are infinite lines. तो मतलब कोई फ़ंक्शन अपने कॉर्नर पर डिफरेंशिएबल नहीं होता है, और जहाँ पे शार्प एजेस होते हैं वहाँ पर फ़ंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होता है। तो ग्राफ बना के तो हम हर बार पता नहीं कर सकते हैं, तो हमारे पास एक दूसरी मेथड है जिससे हम पता करते हैं कि कोई फ़ंक्शन डिफरेंशिएबल है या नहीं है। बोलो बेटा, क्लियर हुई ये थ्योरी? हाँ, तो मैं लिखूँगा a function y is equal to fx is differentiable at a point x equal to a if, बेटा एनालिटिकली ग्राफिकली तो हम पता कर नहीं सकते, इतना टाइम नहीं ग्राफ बनाने का, एनालिटिकली हम पता कर सकते हैं if right hand derivative, right hand derivative, पहले क्या था right hand limit equal to left hand limit, यहाँ पे right hand derivative equal to left hand derivative. जी हाँ, <clears throat> वहाँ पे L H L R H L चलता था, यहाँ पे R H D equal to L H D, right hand derivative equal to left hand derivative. Symbolically इसको कैसे शो करते हैं बेटा? F of a plus h, but यहाँ पे डैश लग जाएगा, मतलब ए पर right hand limit equal to f dash a minus h, sorry a पर right hand derivative equal to a पर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। अगर ये दोनों इक्वल हैं तो हमारा फंक्शन डिफरेंशिएबल हो जाएगा, अदरवाइज हमारा फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा। क्लियर बेटा?
चलिए अब बच्चों देखिए इन दोनों के फॉर्मूले याद कर लो आप। F dash a plus h का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? F dash a plus h का formula limit h tends to zero f of f of a plus h minus f of a upon h. ये होता है हमारे पास किसका फॉर्मूला? लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का। This is formula of, sorry, right hand derivative, left hand derivative नहीं, राइट हैंड डेरिवेटिव। ये f dash a plus h का फॉर्मूला है। ओके, और इधर मैं लिख रहा हूँ f dash a minus h का फॉर्मूला। तो f dash a minus h, this is called left hand derivative, क्योंकि ए के पीछे है। तो ये क्या बनता है बेटा formula? Limit h tends to zero f of a plus h minus f a upon minus h. ये बनेगा आपके पास में right hand, left hand derivative का फॉर्मूला, ठीक है ना। तो दो फॉर्मूले हमारे पास आ चुके हैं, एक हमारे पास आ चुका है लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का और एक हमारे पास आ चुका है राइट हैंड डेरिवेटिव का, ठीक है। आ, थोड़ी सी मिस्टेक हुई है मुझसे यहाँ पे, यहाँ पे ए माइनस एच है बेटा, दिस इज माइनस एच, ठीक है ना, बिकॉज ए माइनस एच चल रहा है। क्लियर बेटा, एनी प्रॉब्लम? चलिए आपको बच्चों ये मेन फॉर्मूले याद रखने हैं। अगर ये दोनों इक्वल हो गए इसका मतलब फंक्शन आपका डिफरेंशिएबल है, अदरवाइज फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है। नोट कर लीजिए, मैं एक न्यूमेरिकल इस पे करवाता हूँ, आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ जाएगा कि क्या चल रहा है। डन। चलिए, तो डेरिवेटिव के क्वेश्चन हमारे एग्जाम में कभी-कभी आते हैं, मगर जब आ जाते हैं तो परेशान कर देते हैं। आइए सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूं आपके एग्जाम्पल का। एग्जाम्पल का क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी में पूछा गया है कि मॉड ऑफ एक्स जो है वो डिफरेंशिएबल है कि नहीं है एक्स इक्वल टू जीरो पर। ये आपके एनसीईआरटी के एग्जाम्पल का क्वेश्चन है। क्वेश्चन है check if the function if the function fx equals to mod of x is differentiable at x equal to 0। क्या ये x equal to 0 पर डिफरेंशिएबल है?
देखिए कैसे करते हैं हम लोग इसको, x इक्वल टू ज़ीरो पर डिफरेंशिएबल है कि नहीं है। तो एक तो इसका लॉजिकल तरीका है, पहले आप वो देख लो जिससे आपके मन को थोड़ा सा अच्छा लगेगा। तो लॉजिकल तरीका ये है बेटा कि आपके पास जो मॉड एक्स है, फंक्शन दिया गया y is equal to mod x, you know कि x ग्रेटर देन ज़ीरो पे मॉड x की वैल्यू x आती है और x लेस देन ज़ीरो पे मॉड x की वैल्यू माइनस एक्स आती है। बोलिए यस और नो बेटा। और x इक्वल टू ज़ीरो पे इसकी वैल्यू ज़ीरो आती है। फिलहाल हमको x इक्वल टू ज़ीरो का यहाँ पे कोई काम नहीं है, क्योंकि हम जो सॉल्व करते हैं वो राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। तो यदि आप लॉजिकली अगर d by D x करेंगे, अर्थात d by d x of mod x करेंगे, तो मुझे बताओ बेटा संचारी आप कि x का differentiation x greater than zero के लिए x का डेरिवेटिव कितना होता है? D by d x of x, इतना तो पढ़ा होगा आपने, वन होता है। होता है कि नहीं होता? यस, x का डेरिवेटिव वन होता है प्लस x का। जीरो की हमें बात करनी नहीं है, अब हमें बात करनी है लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की, मतलब जीरो से कम, क्योंकि हम टेस्ट किस पे कर रहे हैं? जीरो पे। तो राइट हैंड डेरिवेटिव जीरो से आगे निकलेगा और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव जीरो से पीछे निकलेगा। तो माइनस एक्स का डिफरेंशिएशन कितना आ जाएगा? Minus one. क्लियर कि नॉट क्लियर? तो आप देख सकते, जरूरत पड़ेगी, जरूरत पड़ेगी लेफ्ट हैंड और राइट हैंड की डेरिवेटिव की, ठीक है। तो जो फंक्शन है उसका लॉजिकल तरीके में कोई काम नहीं है, ठीक है। ये आपको मैं समझने के लिए बता रहा हूं कि आप इसको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यूज कर सकते हैं, मगर आपको जो सीबीएसई बोर्ड में यूज करना है वो बड़ा मेथड है, राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव वाला। क्लियर? चलिए, तो ये देखा आपने यहाँ पे f dash zero plus h, यानी कि जीरो के राइट साइड में जो डेरिवेटिव आया वो कितना आया बेटा? प्लस वन, और f dash zero minus h, clear बेटा? क्योंकि जीरो आपका पॉइंट था जिस पे आपको चेक करना था, जीरो माइनस एच कितना आया? माइनस वन आ गया। क्लियर कि not clear? This is right hand derivative, this is left hand derivative. Clearly क्या right hand derivative left hand derivative के इक्वल है? नहीं है। इसका मतलब क्या ये फंक्शन जीरो पर डिफरेंशिएबल होगा? No. So we have the given function f x is equals to mod of x is not differentiable on x equal to zero, sorry at x equal to zero. Clear हुआ बेटा? तो ये कौन सा मेथड था? लॉजिकल मेथड, ठीक है ना। ये बहुत शॉर्ट में हो गया। अब इसको हम पूरे मेथड से करके बता रहे हैं। क्लियर?
चलिए अब इसको हम पूरे मेथड से करते हैं। देखिए इसको हम पूरे मेथड से कैसे करेंगे। हमारे पास जो फ़ंक्शन दिया गया है, we have given function f x is equals to mod of x and mod of x can be written as for x is greater than zero mod of x x में ब्रेक होगा, x इक्वल टू ज़ीरो के लिए मॉड ऑफ़ एक्स ज़ीरो में ब्रेक होगा and x less than zero के लिए मॉड ऑफ़ एक्स किसमें ब्रेक होगा बेटा? माइनस एक्स में। क्लियर? ओके, अब हम जानते हैं कि right hand derivative okay at x equal to a यदि कोई पॉइंट होता है तो राइट हैंड डेरिवेटिव का फॉर्मूला क्या होता है? F dash a plus h equal to, आज बताया बेटा limit x tends to zero नहीं, limit h tends to zero, f of a plus h minus of f a by h. बोलिए होता है कि नहीं होता बेटा? एफ़ ए प्लस एच, बिल्कुल सही, very good, a plus h. Okay, f of a plus h minus f a upon h, ये होता है फॉर्मूला। क्लियर? तो बेटा ये हमारे पास फॉर्मूला होता है f of a plus h minus f a upon h. फिलहाल हम ये ए के लिए था, बट अभी हम किस पे चेक कर रहे हैं? ज़ीरो पे, क्योंकि हमारा टेस्टिंग पॉइंट ज़ीरो है, तो ये f dash zero plus h होगा। This is right hand derivative, say yes और no?
Yes sir.
So limit h tends to zero f of zero plus h minus f of zero divided by h. Clear कि not clear?
Yes sir.
चलिए limit h tends to zero. अब कुछ अच्छे सवालों के जवाब देने आपके। F of zero plus h मतलब ज़ीरो से बड़े के लिए बताइए कौन सा फंक्शन अप्लाई होगा, ऊपर वाला, बीच वाला कि नीचे वाला?
Sir first one.
फर्स्ट वाला। एक्स के प्लेस पे हम क्या रखेंगे? ज़ीरो प्लस एच, यानी कि एच ही आ जाएगा। आ जाएगा बेटा,
Yes sir.
क्योंकि f x equal to x है और एक्स की जगह ज़ीरो प्लस एच है, and here minus zero upon h. क्या बच गया बेटा बोलो, ऊपर क्या बचा,
H.
नीचे भी क्या बच गया?
H.
आंसर कितना आ गया बेटा? कांस्टेंट कैंसिल हो गया, वन।
One.
तो राइट हैंड डेरिवेटिव यहाँ पे कितना आ गया बेटा? वन आ गया। क्लियर?
Yes sir.
ऊपर लॉजिकली आपने निकाला था, देखो जब आपने लॉजिकली निकाला था तो right hand derivative directly differentiation करने पे वन आया था कि नहीं आया था?
Yes sir.
ओके, बट हमको लॉजिकली नहीं करना, केवल मैंने आपको समझाया। डन बेटा, आगे चलें।
Yes sir.
अभी हमने राइट हैंड डेरिवेटिव निकाल लिया है, अब हमें कौन सा डेरिवेटिव निकालना है? Left hand derivative.
Left hand.
Okay, अब हम लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, तो राइट हैंड हमने निकाल लिया है, अब हम लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव यहाँ से निकालेंगे। चलिए, तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का फॉर्मूला मैं लिखता हूँ आपके लिए, व्हाइट कलर के पेन से लिखूंगा। Left hand derivative f dash a minus h, अपनी कॉपी में देखिए फॉर्मूला मैच करिए।
Limit h tends to zero f of a minus h f of a minus h minus f of a upon minus h. बोलिए होता है कि नहीं होता है?
Yes sir.
तो अभी हमको यहाँ पे ये क्या चल रहा है बेटा? लेफ़्ट हैंड डेरिवेटिव किस पर निकालना है? ज़ीरो पर। तो f dash zero minus h equal to limit h tends to zero f of zero minus h minus f of zero function की वैल्यू ज़ीरो पर upon h minus h. Clear बेटा?
Yes sir.
हाँ तो बताइए यहाँ पे बेटा कि एफ़ ज़ीरो माइनस एच यानी ज़ीरो से छोटा तो ज़ीरो से छोटे के लिए क्या अप्लाई होगा बेटा? प्लस एक्स या minus x?
Minus x.
Minus x मतलब हम जो फ़ंक्शन में इनपुट पुट करेंगे अपना, वो माइनस एक्स में पुट करेंगे। तो limit h tends to zero, ये माइनस लगाया और हमारा इनपुट क्या है बेटा? ज़ीरो माइनस एच है कि नहीं बोलो?
Yes sir.
जिसको हम माइनस एच भी लिख सकते हैं। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
F of zero कितना दे रखा है? ज़ीरो पर तो फ़ंक्शन की वैल्यू ज़ीरो ही है, ये देख लीजिए, ज़ीरो पर फ़ंक्शन की वैल्यू कितनी है? ज़ीरो। तो ये ज़ीरो पुट कर दिया और नीचे कितना आ गया बेटा? Minus h. Clear?
Yes sir.
Now this is limit h tends to zero, minus minus plus हो जाएगा बेटा, h minus zero upon minus h, so this will be equal to h upon minus h.
Minus one.
कितना आएगा बेटा बोलो?
Minus one.
Minus one. ये आ गई हमारी लेफ़्ट हैंड डेरिवेटिव। तो क्लियरली यहाँ से आपको दिख रहा है कि f dash zero plus h कितना आ रहा है? Plus one, and f dash zero minus h कितना आ रहा है? Minus one. Okay,
Yes sir.
तो क्या left hand derivative right hand derivative के इक्वल है कि नहीं है?
No sir, equal नहीं है।
नो, नहीं है। So f x is not differentiable at x equal to zero. Clear बेटा?
Yes sir.
तो ये होती है differentiability, जिससे हम पता करते हैं कि कोई हमारा फ़ंक्शन जो है वो डिफरेंशिएबल है किसी पॉइंट पे या नहीं है। ओके,
Yes sir.
चलिए आपके सिलेबस में बेटा केवल दो ही क्वेश्चन differentiability के दिए गए हैं, एक क्वेश्चन नंबर नाइन है और एक क्वेश्चन नंबर टेन है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन है और क्वेश्चन नंबर टेन है, ये differentiability के दो क्वेश्चन आपको गिवन है।
ठीक है, अब चलिए, अब इसके बाद एक क्वेश्चन आपको टेन दिया गया है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि क्वेश्चन नंबर टेन आप कैसे करेंगे।
Yes sir.
देखिए कह रहा है कि prove that the greatest integer function defined by f x equal to greatest integer x where x is lying between zero to three is not differentiable at x equal to one and x equal to two. Graphically ये क्वेश्चन एकदम लड्डू है, आपको आराम से देखने को मिल जाएगा कि ये नॉट डिफरेंशिएबल है, मगर थियोरेटिकली हमको करके लाना है किसी मेथड का, वही लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव का इस्तेमाल करते हुए। चलिए तो मैं इसको पहले आपको ग्राफिकली एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए हमारे सामने ये क्वेश्चन दे रखा है और हमको बताना है, इसमें शो करना है कि prove that the greatest integer function given by this zero से लेके थ्री के बीच में। तो पहले मैं आपको क्लास एलेवेंथ का ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन याद दिलाता हूँ। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन वो फंक्शन था बेटा जो हमेशा पीछे वाली इंटीग्रल वैल्यू पे टूटता था। अगर आप इसको अगर आप इसको वन से कम कोई वैल्यू देते थे तो ये जीरो पे टूटता था। अगर आप इसको वन से इक्वल या वन से बड़ी वैल्यू देते थे बट टू नहीं लेते थे तो ये वन पे टूटता था। याद आया?
Yes sir.
जैसे कुछ याद हो आपको 1.1 इक्वल टू वन, मतलब आप वन से बड़ी वैल्यू लेंगे तो वन पे टूटेगा, ठीक है। 1.9 भी वन पे टूटेगा।
Yes.
देन अगर आप टू या टू से बड़ी वैल्यू लेते हैं, ठीक है, तो किस पे टूटेगा बेटा? टू पे टूटेगा। क्लियर कि नॉट क्लियर?
Yes sir.
अब देखो बेटा ध्यान से, ये फंक्शन हर इंटीजर पर डिसकंटिन्यूअस है, है कि नहीं है?
Yes sir.
हम्म और डिसकंटिन्यूअस फंक्शन कभी भी डिफरेंशिएबल नहीं हो सकता है, क्योंकि जो टूटा हुआ फंक्शन है यहाँ पे, अब इस पे आप टेंजेंट कैसे खींचोगे? ऐसे खींचोगे कि ऐसे खींचोगे, कहाँ पे खींचोगे? दिक्कत है ना?
Yes sir.
चलिए तो अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ये तो आपने देख लिया कि सामने से दिख रहा है कि ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है एट ऑल इंटीजर्स। अब जब ऑल इंटीजर पर डिसकंटिन्यूअस होगा तो ऑल इंटीजर पर क्या होगा? नॉट डिफरेंशिएबल, क्योंकि डिसकंटिन्यूअस फंक्शन कभी भी डिफरेंशिएबल नहीं हो सकता। समझ में आया बेटा?
Yes sir.
देख लो जैसे ये एक फ़ंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। अब मैंने बोला कि चेक करो आप इस इस पॉइंट पे डिफरेंशिएबल है कि नहीं है। अब ये बताओ बेटा मुझे, इस पॉइंट ए पर तुम टेंजेंट कहाँ खींचोगे? ऐसे खींचोगे कि ऐसे खींचोगे कि ऐसे खींचोगे कि ऐसे खींचोगे? इनफाइनाइट टेंजेंट हो सकती है ना?
Sir स्क्रीन विजिबल नहीं है।
बेटा कैसी बात कर रहे हो आप, पूरी विजिबल हो रही है मुझे। एक बार आप फिर से लेफ्ट होके ज्वाइन हो जाओ, दिखने लगेगी।
Yes.
तो मैं ये कह रहा था कि ये डिसकंटिन्यूअस पॉइंट है, टूटा हुआ पॉइंट है और इस पर आप बहुत सारी टेंजेंट खींच सकते हैं। तो इसलिए जो फंक्शन डिसकंटिन्यूअस होता है वो कभी डिफरेंशिएबल नहीं हो सकता। क्लियर बेटा?
Yes sir.
सो मैं क्या लिख सकता हूँ? If a function is discontinuous then it will be not differentiable at point of discontinuity. समझ में आया बेटा?
Yes sir.
मतलब यदि कोई फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है तो 100% वो क्या होगा बेटा? Not differentiable. Clear?
Yes sir.
हाँ, तो यदि कोई फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है तो 100% वो नॉट डिफरेंशिएबल होगा। अगर कोई फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है तो 100% नॉट डिफरेंशिएबल होगा। ठीक है बेटा?
Yes sir.
और कंटिन्यूअस है तो डिफरेंशिएबल होगा कि नहीं होगा?
होगा सर.
नहीं, हो सकता है, ये कह लो। अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस है तो इट मे बी डिफरेंशिएबल, हो सकता भी है और नहीं भी हो सकता है। May be may not be, दोनों केसेस हैं। कैसे? याद करो, अभी तो कराया मैंने तुमको। ग्रेटेस्ट सॉरी ये फंक्शन मॉड एक्स, क्लियर कि not clear?
Yes sir.
Mod x कैसा फंक्शन था? कंटिन्यूअस फंक्शन था कि नहीं था?
Yes sir.
इसके बाद भी ये डिफरेंशिएबल नहीं था, इसके बाद भी ये डिफरेंशिएबल नहीं था, था कि नहीं था?
Continuous था। यस सर नहीं था।
नहीं था, नॉट डिफरेंशिएबल. तो जरूरी नहीं है कि फंक्शन कंटिन्यूअस होगा तो डिफरेंशिएबल होगा, बिल्कुल जरूरी नहीं है। कंटिन्यूअस है तो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। क्लियर?
Yes sir.
बन जाएगा।
Yes sir.
अब एक चीज यहाँ पे लिखने की बहुत जरूरत है, मैं क्या लिखूंगा? <clears throat> Every differentiable function is continuous but every continuous function is not differentiable. समझ में आया कुछ? हर डिफरेंशिएबल फंक्शन बेटा कंटिन्यूअस होता है, मगर हर कंटिन्यूअस फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होता।
Yes sir.
जरूरी नहीं कि वो डिफरेंशिएबल हो। क्लियर बेटा?
Yes sir.
Okay, चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। Every differentiable function is continuous but every continuous function is not differentiable. कोई जरूरी नहीं है कि हर कंटिन्यूअस फंक्शन डिफरेंशिएबल हो। अभी आपने देखा कि जो मॉड एक्स था, मॉड वाले फंक्शन कंटिन्यूअस तो है मगर डिफरेंशिएबल नहीं है। आइए हम अपने टॉपिक पे वापस आते हैं, जिस क्वेश्चन को हम कर रहे थे। यहाँ पे ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन को हम करने जा रहे हैं। Yes, prove that the greatest integer function f x equal to greatest integer function x. निकाल लो अच्छे से उसको, उसको ए, हाँ उठाओ। हम्म, prove that the greatest integer function f x equal to greatest integer function x, x is between zero to three is not differentiable at x equal to one. तो एक हमको पॉइंट दिया गया x equal to one, एक दिया x equal to two. मैं बेटा आपको एक करके बता देता हूं, आप बाकी के कर लीजिएगा, ठीक है बेटा।
Yes sir.
सबसे पहले मैं निकालता हूं, चेक करता हूं differentiability at x equals to one. तो बेटा हम जानते हैं हमारे पास जो फॉर्मूला होता है राइट हैंड डेरिवेटिव का और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का, यहाँ पे मैं करता हूँ right hand derivative equals to क्या होता है, limit h tends to zero f of a plus h minus f of a upon h. Clear बेटा?
Yes sir.
Okay, यहाँ पे मैं लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकालता हूँ, जिसको हम यहाँ पे हम कह सकते हैं left right hand derivative is f dash a plus h and left hand derivative is f dash a minus h के नाम से जाना जाता है। And the formula is limit h tends to zero f of a minus h minus f a upon h. Clear बेटा?
सर माइनस एच आएगा।
थैंक यू बेटा, बिल्कुल सही। अब यहाँ पे देखिए हम जो एग्जामिन कर रहे हैं, ये ए पे कर रहे थे।
Yes sir.
अब फ़िलहाल हम यहाँ पे जो एग्जामिन कर रहे हैं, हमारा ए इक्वल टू वन है। है कि नहीं है?
Yes sir.
So f dash one plus h क्या बनेगा? Limit h tends to zero f of one plus h minus f of one divided by h. And here it is uh, left hand derivative f dash a minus h equal to limit h tends to 0 f of 1 minus h minus f of 1 divided by minus h. जो हमारे पास फ़ंक्शन दे रखा है वो है greatest integer x all time एक ही फ़ंक्शन हमारे पास है। बस वैल्यूज़ अलग अलग हैं। तो आइए पुट करते हैं बेटा। Limit h tends to zero कुछ भी इनपुट होगा फ़ंक्शन यही लगेगा। Greatest integer one plus h minus greatest integer of one whole divided by h. Clear बेटा?
Yes sir.
हाँ limit h tends to zero. अब थोड़ी सी यहाँ पे इंटेलिजेंसी लगाओ बेटा। ये बताओ बेटा वन से जस्ट बड़ी वैल्यू को ग्रेटेस्ट इंटीजर फ़ंक्शन 1.1 को किसमें ब्रेक करता था? वन में।
वन में।
तो बेटा वन से जस्ट बड़ी वैल्यू को वन में ही तो ब्रेक करेगा। यस और no?
Yes sir. Yes sir.
सो बेटा ये वन हो जाएगा और ग्रेटेस्ट इंटीजर इंटीजर का भी इंटीजर ही होता है तो वन का वन ही होता है। यस और no?
Yes sir.
So divided by h so it is equal to zero upon some value h answer आ गया बेटा zero. So what is right hand derivative here? Zero. Clear बेटा? क्लियर कि नॉट क्लियर?
Sir clear but sir इधर हम ऐसे ओपन इंटरवल में भी तो क्लोज कर सकते थे ना?
बेटा ये इंटरवल नहीं है, ये फ़ंक्शन है बेटा। ये इंटरवल नहीं है बेटा, ये फ़ंक्शन है।
हाँ मतलब
आप इसको इंटरवल मत मानो, वो तो अपनी वैल्यू दे रहा है आपको बेटा।
तो
वन प्लस एच वन देगा और वन वन देगा।
यस सर।
कंफ्यूज है?
यस सर तो ये नेसेसरी है कि ए, इस ब्रैकेट में रखना है इसको?
अब अब बताइए फ़ंक्शन आपको फ़ंक्शन में पुट करना है, क्या है इस क्वेश्चन का फ़ंक्शन? यही तो बस दिया है एक ही फ़ंक्शन, और कोई है ही नहीं है।
Yes sir. Yes sir.
क्लियर कि नॉट क्लियर?
Clear sir.
है ना? कोई फ़ंक्शन ही नहीं तो कहाँ जाएँगे भाई?
Yes.
भाई जितने भी वैल्यूज़ के लिए एक ही फ़ंक्शन है, है ना?
Yes sir.
हाँ, ज़ीरो अपॉन एच। अब याद रखिएगा, अब आप ये नहीं कह सकते हो कि सर यहाँ पे एच की वैल्यू ज़ीरो पुट कर दो। नो, बिकॉज़ एच ज़ीरो नहीं है, h is a non zero number, so zero upon something equal to zero. Clear?
Yes sir.
So check कर लेता हूँ एक बार में तसल्ली के लिए, या exactly right hand derivative equal to zero. Clear बेटा?
Yes sir.
Not talking about left hand derivative, अब हम लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की बात करते हैं, यहाँ पे आ जाते हैं, आ जाइए। <clears throat> चलिए पुट करते हैं value. Limit h tends to zero, limit h tends to zero. बेटा दिमाग लगाइए, greatest integer one minus h है ना, greatest integer of one minus h, one minus h minus greatest integer of one और माइनस ऑफ एच। यस बेटा सोच के बोलो, वन से थोड़ा सा कम कहाँ पे टूटेगा ग्रेटेस्ट इंटीजर में?
Zero zero.
Zero पे।
Yes sir.
One से थोड़ा सा कम, वेरी गुड भाई, बिल्कुल सही है, क्योंकि वन से थोड़ा सा कम जो होगा वो जीरो पॉइंट नाइन होगा या zero point nine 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 होगा, तो पीछे वाला इंटीजर जीरो ही होगा, बिल्कुल सही। सो वन माइनस एच जो होगा वो ब्रेक होगा जीरो पे। हम्म, so this will be limit h tends to zero. तो यहाँ पे ये कितना हो गया बेटा अपने पास में, जीरो हो गया, और minus one upon minus h. So limit h tends to zero minus one by minus h. Yes और नो बेटा?
Yes sir.
Minus से minus cancel, now it is equals to one by h और limit h tends to zero. Clear बेटा?
Yes sir.
अगर h बहुत छोटा होगा जो जीरो के करीब है तो वन अपॉन बहुत छोटा इक्वल टू बहुत बड़ा, नियरली इन्फिनिटी। यस कि no?
Yes sir.
Because it is extremely small, it is tending toward zero, ये बहुत छोटा है तो वन अपॉन बहुत छोटा इक्वल टू बहुत बड़ा। यस कि no?
Yes yes sir.
So one upon h infinity आ गया। So we have what, left hand derivative equal to infinity. क्या right hand derivative left hand derivative के इक्वल है?
No sir.
नहीं है। इसका मतलब हमारा गिवन फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा। Okay,
Yes sir. Sir जैसे एच टेंड्स टू जीरो है तो एच की जगह जीरो नहीं रख सकते?
our function is यस, बोल बेटा। हम्म, देखो कंसेप्ट वाइज, अ, आप नहीं रख सकते हो, बट यदि आप रख भी दोगे तो आपका आंसर तब भी गलत नहीं आएगा, because वन अपॉन जीरो को तब भी आप इन्फिनिटी बोलते हो। बोलो यस कि नो?
Yes sir.
और actually h tending toward zero, h zero की तरफ बढ़ रहा है, मतलब जीरो के बहुत क्लोज है, बट एग्जैक्टली लिमिट के कंसेप्ट में एच जीरो नहीं हो सकता, मगर फिर भी रख दोगे तो गलत नहीं आएगा। अब आप ऐसे समझो कि एच जीरो के बहुत पास में है, ये जीरो है और एच एकदम इसके पास खड़ा हुआ है, तो ये भी तो बहुत छोटा हुआ ना बेटा, यस कि नो?
Yes sir.
और आप किसी नंबर में से बहुत छोटे नंबर को डिवाइड करते हो तो उसका आंसर एक बहुत बड़ा नंबर आता है कि नहीं आता?
Yes sir.
Yes कि नो?
Yes sir.
जैसे आप फॉर एग्जांपल वन में एक छोटा सा नंबर जीरो पॉइंट टू का ही डिवाइड करके देख लो, तो डेसिमल ब्रेक करोगे तो ऊपर दस बन जाएगा, तो नंबर पाँच आएगा ऊपर कि नहीं आएगा बताओ?
Yes sir.
तो जब ये जीरो के थोड़ा पास है तब ये पाँच दे रहा है, जब ये जीरो के बहुत पास होगा तो बहुत बड़ा नंबर देगा कि नहीं देगा?
Yes sir.
Okay, तो आपको अब ज़्यादा लोड नहीं लेना है, आप अगर चाहें तो डायरेक्टली जीरो करके भी कर दें। क्लियर बेटा?
Yes sir.
हाँ, मगर अगर डायरेक्टली आप यहाँ पे जीरो कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको कंसेप्चुअली मिस्टेक आ जाएगी। मैं गलत आदत बच्चों के अंदर डेवलप नहीं करना चाहता। अब आप सोचिए, यदि आप कहेंगे सर यहाँ पे भी जीरो है, तो आप बोलोगे सर जीरो अपॉन जीरो मतलब कि नॉट डिफाइंड. बोलो यस कि नो?
Yes sir.
तो यहाँ पे कंसेप्ट आपके गड़बड़ हो जाएंगे। इसलिए मैं कहता हूँ h is non zero number. H को आप जीरो ना समझें, क्योंकि एच को आप जीरो यदि रख के करेंगे तो आपके कंसेप्ट कहीं आपको धोखा दे सकते हैं। समझ में आया?
Yes sir.
That is actually a number that is very close to zero. Okay, that's why your answer become here zero upon something equal to zero. Clear है?
Yes sir.
लो चलो डन। यहाँ बैठ जाओ युवराज।
Yes sir.
हाँ इधर आओ, इस तरफ आओ ना, ये लगाओ। चलिए ठीक है बेटा, कोई डाउट?
No sir.
ओके, तो सेकेंड पार्ट देखिए, इसका इसका लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव बेटा आ गया है इन्फिनिटी और राइट हैंड डेरिवेटिव जीरो आ चुका है। डन बेटा,
Yes sir.
तो ये वाला पार्ट आप कर लेंगे। अब चलिए हम सीधे चलते हैं बेटा अपने अगले टॉपिक की ओर, जिसका नाम है डिफरेंशिएशन। अब हमने ये देख लिया, हमको चेक करना आ गया है कि कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल कैसे होता है, क्या किसी फंक्शन का डिफरेंशिएशन हो सकता है कि नहीं हो सकता है, ये तो हमने बहुत अच्छे से देख लिया, देख लिया ना।
Yes sir.
अब हम देखने जा रहे हैं कि आ, किसी फंक्शन को हम डिफरेंशिएट करते हैं तो कितने तरीकों से करते हैं। आइए अब हम सीख रहे हैं how to differentiate a function, method of differentiation, method of differentiation.
बेटा किसी फ़ंक्शन को डिफरेंशिएट करना। तो एलेवेंथ क्लास में आप कुछ मेथड पढ़ के आए हैं। पहली मेथड है बेटा जिसका नाम है डायरेक्ट फॉर्मूला मेथड। बोलो यस और नो।
Yes sir.
तो आपको डायरेक्ट फॉर्मूला आई होप सारे आते होंगे। First d by d x of x की पावर एन कितना होता है बोलो बच्चे?
एन एक्स की power n minus n one.
Very good बेटा, n x to the power n minus one, this is first formula. Now d by d x of e की power x, you well know it is e की power x. D by d x of log of x, base कोई बताता नहीं है, this is e, is is also one by x.
Yes sir.
Clear बेटा?
Yes sir.
Now d by d x of a to the power x is equal to a to the power x log a. ये नोट कर लो बेटा, मे बी आपको याद ना हो। ए की power x log a,
Yes sir. Sir ये लॉग के क्वेश्चंस में प्रॉब्लम आती है।
सब बताएँगे, क्लियर हो जाएँगे एकदम। ए की पावर x log a। अभी तक कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना? अभी तक कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए।
नो सर। नो सर अभी तक।
हाँ ठीक है, चलिए। ए की power x log a, d by d x of sine x, बेटा साइन एक्स का डेरिवेटिव होगा cos x.
Cos x. Cos x.
D by d x of बेटा कॉस एक्स, सी से स्टार्ट है तो माइनस साइन एक्स, फिर सेक एक्स का पता होगा sec x tan x, tan x का पता होगा सेक स्क्वायर एक्स, पता है ना बेटा ये
Minus sin x. Yes sir.
लिखने की जरूरत तो नहीं है ना?
No sir.
D by d x of cosec x equal to minus cosec x cot x, okay, and d by d x of cot x
Yes sir. Yes sir. My
equal to minus cosec square x, right?
yes sir.
Okay, so these are such function जिसका हमने derivation differentiation simple class eleventh में हमने सीख रखा है। ओके,
Yes sir.
चलिए अब देखते हैं कुछ नए टाइप के फंक्शन हमारे पास आने वाले हैं। अभी तक आपने देखा कि ये तो सिंपल वाले थे, अब इसके बाद डिवीजन रूल, मल्टीप्लिकेशन रूल भी एक बार मैं आपको बता देता हूँ। D by d x of, अगर आपके पास दो फंक्शन है u into v, multiplication of two function, क्या रूल था बेटा? फर्स्ट फंक्शन को बाहर कर दो, सेकेंड फंक्शन का डिफरेंशिएशन, फिर सेकेंड फंक्शन को बाहर कर दो, फर्स्ट फंक्शन का डिफरेंशिएशन। बनता है बेटा आपसे ये?
Yes sir.
Now d by d x division of two function, so बेटा अगर ऊपर से आम गिरा तो पहले किसको मिलेगा? जो छत पे खड़ा हुआ है, तो नीचे वाले को बाहर कर दो और आम का मजा ऊपर वाला लेगा।
Yes sir.
देन ऊपर वाले को अब रोक दो, अब थोड़ा सा आम नीचे वाले को खाने दो, और आम कम हो गया है इसलिए माइनस, और ये चीज मत भूलना, नीचे v का स्क्वायर। क्लियर?
Yes.
क्लियर है बेटा?
Yes sir.
Okay सो ये हमारे पास तरीके थे डिफरेंशिएशन के। And last d by d x of अगर कोई कांस्टेंट किसी फ़ंक्शन के साथ मल्टीप्लाइड है तो कांस्टेंट को बाहर लेके आइए and only d by d x of that function. तो ये हमारे बेसिक रूल डिफरेंशिएशन के जो अपने क्लास एलेवेंथ में देखे थे। देखे थे बेटा?
Yes sir.
चलिए अब हमारे पास आते हैं क्वेश्चन नए टाइप का। तो फॉर्मेट वन था सीधे सीधे फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चन, ये आपको एलेवेंथ क्लास तक मिले थे। अब आपको सीधे सीधे वाले फ़ंक्शन नहीं मिलेंगे, अब आपको मिलेंगे कैसे फ़ंक्शन, अब आपको मिलेंगे कंपोजिट फ़ंक्शन, ठीक है ना। तो आज हमारा फॉर्मेट नंबर वन क्या था? डायरेक्ट फॉर्मूला, ये फॉर्मेट नंबर वन था। You can say format number one direct formula based, formula based. अब चलिए देखते हैं दूसरा है जो आज हमारा दूसरा फॉर्मेट हम पढ़ने वाले हैं, format number two. Format number two, differentiation of composite function. Composite function, composite function का मतलब होता है, अभी आप तक कैसे फ़ंक्शन देते थे, जो सीधे सीधे x पे डिपेंड करते थे। जैसे एग्जांपल के लिए y is equal to sine x। अब यहाँ पे साइन सीधे सीधे x पे डिपेंड करता था। अब यदि मैं थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करूँ और आपको मैं क्वेश्चन दे दूँ y is equal to sine x square, अब बताइए क्या साइन x पे डिपेंड कर रहा है कि एक्स स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है?
X square.
X square पे। तो पहले साइन x पे डिपेंड कर रहा था, अब यहाँ पे साइन एक्स स्क्वायर पे डिपेंड करने लग गया। मतलब यहाँ पे दो फ़ंक्शन इन्वॉल्व है, ध्यान से देखो तो। अंदर जो फ़ंक्शन है दैट इज एल्जेब्रिक फंक्शन, और एल्जेब्रिक के ऊपर बाहर कौन सा लगा हुआ है? ट्रिगोनोमेट्रिक फ़ंक्शन। तो फ़ंक्शन के ऊपर फ़ंक्शन को हम बोलते हैं कंपोजिट फ़ंक्शन। ऐसे फ़ंक्शन को हम बोलते हैं कंपोजिट फ़ंक्शन, जो सीधे x के ऊपर डिपेंड ना करके कुछ अलग तरीके से डिपेंड करे, एक फ़ंक्शन दूसरे फ़ंक्शन के ऊपर डिपेंड करे, तो इसको हम बोलते हैं कंपोजिट फ़ंक्शन। ठीक है बेटा?
Yes sir.
तो ऐसे फ़ंक्शन को करने के लिए हम क्या करेंगे? ऐसे फ़ंक्शन को करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं जिस रूल का, उसे हम बोलते हैं चेन रूल।
इसका दूसरा नाम है और इसी रूल का नाम बोलते हैं हम टी रूल। इसी को हम चेन रूल बोलते हैं, इसी को हम टी रूल बोलते हैं। और इसकी जो मैंने ट्रिक बनाई है वो है ट्रिक, इसकी ट्रिक का नाम है कि टेंशन, जो दे टेंशन उसको टी मान लो, टेंशन को टी मान लो, टी मान लो। एक ट्रिक ये है, टेंशन को क्या मान लिया आपने? टी मान लिया। और दूसरी ट्रिक इसमें लगती है, काश तुम ये होते, काश तुम ये होते। क्या होते? जो हमें लगता है कि तुम सरल होते। क्या होते? इजी होते, इतने इजी होते जो हमसे बन जाता, ठीक है ना। तो जो इजी दिखाने के लिए जिसको, जो तुमको डिफिकल्ट लग रहा हो उसको टी मान लेना। अब आइए ज़्यादा चीज़ें आपको क्वेश्चन से समझ में आएंगी, कैसे करेंगे। पहला क्वेश्चन उठाते हैं आपके सामने। पहला क्वेश्चन है sine x square plus five, sine x square plus five, first question. ये देखिए, y is equal to sine x square plus five. क्या करना था? डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू x। तो हम लिखेंगे पहली line, differentiating with respect to x. Differentiation का इंजेक्शन होता है डी बाई डी एक्स, किसके ऊपर लगेगा? Y के ऊपर। और यहाँ भी डी बाई डी एक्स किसके ऊपर लगेगा? Sine x square plus five. बोलो क्लियर कि not clear?
Yes sir.
हाँ, अब देखिए बेटा, ये तो लेफ्ट में तो डी बाई डी एक्स बन जाएगा। अब मन यहाँ क्या बोलेगा, हमको किसका डिफरेंशिएशन पता है? साइन एक्स का। पता है कि नहीं पता? बोलो।
Yes sir.
तो मन क्या कहेगा? काश तुम साइन एक्स होते। अब बेचारा एक्स स्क्वायर में है तो एक्स तो हो नहीं सकता है, तो एक्स नहीं बना सकते हैं तो टी तो बना सकते हैं। तो हम कहेंगे काश तुम साइन एक्स होते, तो साइन एक्स तो नहीं बन सकता बट टी तो बन सकता है ना। तो हम लिखेंगे d by d x sine, यहाँ पे क्या बन जाएगा? टी, और ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा let x square plus five equal to t. अभी समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
हाँ, जो दे रहा था टेंशन उसको हमने बना लिया टी, टेंशन को टी बना लिया, या काश वाला फॉर्मूला लगा लो। चलो अब आगे बढ़ते हैं। बेटा देखो, नए नए वाले सिस्टम में आपका वेरिएबल टी हो चुका है, हो चुका है।
Yes sir.
मतलब नए सिस्टम में आपका वेरिएबल t है और आपका डिफरेंशिएशन, जो आपका डिफरेंशिएशन का ऑपरेटर है वो किसका है? X का। मतलब एक तरीके से आपके पास मरीज आपके पास t का है, पेशेंट t का है, बट इंजेक्शन आपके पास x का है। तो ये तो गलत बात हुई, बोलो हुई कि नहीं हुई?
Yes sir.
तो हमको इंजेक्शन भी किसका चाहिए है? T का चाहिए है। तो x t के दरवाजे पे जाएगा, बेल खटखटाएगा, टिंग टोंग, साइन t दरवाजा खोलेगा, बोलेगा कौन आया है? कहेगा मैं आया हूँ x, तुम्हारा डिफरेंशिएशन करने। साइन t बोलेगा अंधे हो क्या, मेरे को t की बीमारी है और तुम हाथ में x का इंजेक्शन लेके आए हो। ओके, मैं वापस जाता हूँ, मैं t को भेजता हूँ, d by d t sine t, बोलो क्लियर?
Yes sir.
और डी टी नीचे दिया तो डी टी ऊपर दिया हिसाब बराबर करने के लिए, और ये डी एक्स। अल्टीमेटली देखो डी बाई डी एक्स बचा कि नहीं बचा?
Yes sir.
हाँ, अब d by d t sine t, sine t का डिफरेंशिएशन कॉस टी, जो हमने कास बोला था, हो गया डिफरेंशिएशन।
Yes sir.
और डी बाई डी एक्स और टी की वैल्यू रिप्लेस कर दो, टी की वैल्यू क्या है बेटा? X square plus five. Okay,
Yes sir.
यहाँ पे डी बाई डी एक्स ही चलेगा, d by d x, now it is cos t, तो टी की वैल्यू वापस रिप्लेस कर दो, cos x square plus five. अब बेटा आराम से d by d x x square क्या टू एक्स होता है कि नहीं होता?
Yes sir.
और फाइव का जीरो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा?
Yes sir.
So your answer will be two x into cos of x square plus five. समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
सो, इस तरीके से आपको डिफरेंशिएशन करना है। इसी को हम चेन रूल बोलते हैं, इसी को हम टी रूल बोलते हैं, इसी को हम मेरी मेथड में काश मेथड बोलता हूँ, ठीक ना? काश तुम ये होते, काश तुम वो होते, काश ऐसा होता, काश वैसा होता, ठीक है?
Yes sir.
Any problem?
Yes sir. No sir.
तो ये हो गया। देखिए ये तो हो गई बोर्ड्स में नंबर पाने की बात। अब कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जल्दी जल्दी करना है तो एक और मेथड मैं आपको बता रहा हूँ। इस मेथड का नाम है डंडा मेथड, ठीक है ना? हम क्या करेंगे, हम डंडा चलाएँगे। चलिए कैसे चलाएँगे डंडा? Y is equal to question है sine x square plus five. Clear है बेटा?
Yes sir.
अब डी बाई डी एक्स, सबसे पहले डंडा चलाओ आड़े में, तो वाई पे चल गया तो डी बाई डी एक्स। अब बोलो साइन पे डंडा चलता तो साइन का डिफरेंशिएशन क्या होता, कॉस होता कि नहीं होता?
Yes sir.
तो कॉस, अब जिस पे डंडा नहीं चला रख दो अच्छे से आगे, चलो इनटू आगे डंडा चलाओ, बोलो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना होता है, टू एक्स,
Two x.
और फाइव पे डंडा चल गया कितना हो जाएगा, जीरो। आंसर आ गया, चेक कर लो बेटा, two x cos x square plus five. ठीक है,
Yes sir.
Yes. देखिए इसमें भी यही आया था, बट ये मेथड है पूरा और ये ट्रिक है। क्लियर है?
Yes sir.
तो ये पहला, दूसरा फॉर्मेट था हमारा, sorry, differentiation of composite function. ठीक है बेटा,
Yes sir.
Differentiation of composite function, जब एक फंक्शन के ऊपर कोई दूसरा फंक्शन काम करे तो इसको हम बोलते हैं कंपोजिट फंक्शन। चलिए आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं एक और। कॉस साइन एक्स, वाह भाई वाह, तो एक्स के ऊपर साइन लगा है और जो बन गया उसके ऊपर कॉस लगा है। चलिए तो y is equal to cos sine x. Second question, y is equal to cos of sine x. Differentiate करने के लिए हम बुलाएंगे x को, d by d x, y के ऊपर लग जाओ, d by d x चल दिया, cos of sine x। काश तुम क्या होते, केवल तुम cos x होते तो हम तुम्हारा झट से डिफरेंशिएशन कर देते। बोलो बेटा यस कि नो?
Yes sir.
तो कौन दे रहा है इस बार टेंशन? साइन एक्स दे रहा है। दे रहा कि नहीं दे रहा है?
Yes sir.
तो जो टेंशन दे रहा था उसको टी मान लो। तो let sine x equal to, अब बेटा टी मान लो, जेड मान लो, यू मान लो, कोई जरूरी नहीं है, अलग अलग किताबों में अलग अलग मानते हैं। टी वैसे ज़्यादा चलता है, चलें टी है ना।
Yes sir.
तो डी बाई डी एक्स ये क्या बन गया बेटा, कॉस टी। फिर से वही टिंग टोंग बेल बजी, क्या है, एक्स के इंजेक्शन हो, अरे मैं टी का मरीज हूँ, टी लेके आओ। तो d by d t cos t, हिसाब बराबर करने के लिए ऊपर डी टी नीचे डी एक्स। कॉस टी का differentiation minus sine t और डी बाई डी एक्स और टी की जगह क्या वैल्यू मानी है, साइन एक्स।
Minus sine t.
क्लियर बेटा?
Yes sir.
तो माइनस साइन टी की जगह साइन एक्स और साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स। तो आंसर आ गया minus sine sine x cos x minus of sine sine x cos x.
Cos x.
This is your answer, minus sine sine x cos x.
क्लियर? ये देखिए,
Yes sir.
Any problem?
No sir.
चलिए डंडा मेथड से इसको देख लेते हैं। Y is equal to cos of sine x, y equal to cos of sine x. सबसे पहले y पे डंडा चलेगा, d by d x equal to cos पे डंडा, cos का होता है माइनस साइन, x की जगह ये बैठा है वैसे ही रख दो माइनस साइन एक्स, फिर साइन पे डंडा चलाओ, साइन एक्स का क्या हो जाएगा कॉस एक्स। बोलो क्लियर है?
Yes sir.
चलिए बेटा किसी मेथड में कंफ्यूज मत होना, दोनों को मिक्स मत कर देना। ये मेथड आपके कंपटीशन के लिए या जब आपको क्वेश्चन जल्दी जल्दी करना हो तब के लिए है, ओके?
Yes sir.
हाँ, क्योंकि जब बड़े बड़े डेरिवेटिव आएँगे तो इनको छोटे में ऐसे ही निपटाना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा y equal to sine of a x plus b. Okay, y equal to sine a x plus b, sine a x plus b. चलिए डिफरेंशिएशन कर दिया मैंने, d by d x equals to d by d x of sine a x plus b. तुरंत हमारे मन ने कहा काश ये साइन एक्स होता, मतलब ये चीज़ दिक्कत कर रही है तो इसको हम टी ले लेंगे। A x plus b equal to t, let करके लिख देंगे, let a x plus b equals to t. Clear? Now x plus b को हमने टी मान लिया है तो ये हो जाएगा d by d x sine t, टिंग tong, d by d t sine t, d t ऊपर डी एक्स नीचे।
Yes sir.
ठीक है, साइन टी का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा cos t d by d x, t की जगह क्या आ जाएगा ए एक्स प्लस बी, तो कॉस टी की जगह ए एक्स प्लस बी। अब आगे डिफरेंशिएट कर दो, ए कांस्टेंट है, एक्स का डेरिवेटिव वन और बी कांस्टेंट का हो गया जीरो, ए बाहर आ जाएगा, एक्स का वन और बी का जीरो हो जाएगा, अकेले है। सो क्या हो गया answer, cos a x plus b into a, और you can write a cos a x plus b. बोलो क्लियर बेटा?
Yes sir.
So this is the derivative of sine of a x plus b. ठीक है बेटा, कोई दिक्कत?
No sir.
चलिए नेक्स्ट देखिए, y is equal to sec tan root x, मतलब कंपोजिशन की भरमार है, तीन फंक्शन कंपोजिट हो रहे हैं यहाँ पे, ठीक है ना। देखिए y is equal to sec tan root x, कैसे करेंगे? Y is equal to sec of tan of root x. तो एक्चुअली क्या हुआ देखिए, सबसे पहले सबसे पहले x पर पहला चीज रूट लगा, इस रूट के ऊपर कौन डिपेंड किया? टेन डिपेंड किया, और उस टेन पे कौन डिपेंड किया? सेक डिपेंड किया। ओ माय गॉड, काफ़ी बड़ा कंपोजिशन है। हमारे हिंदुओं में रिश्तों रिश्तों में भी बहुत कंपोजिशन होता है। मेरे चाचा की मामी का लड़का, बहुत बड़ा कंपोजिशन है ये, है ना? ऐसे ही तो यहाँ पे भी कंपोजिशन इस तरीके से ये चल रहा है। आइए इसको करते हैं सॉल्व। कैसे करेंगे सॉल्व देखिए। चलिए देखिए कैसे करते हैं। तो ये हमारे पास y equal to sec tan root x है। तो क्वेश्चन को डिफ्रेंशिएट करने के लिए मैंने d by D x लगाया। तो d by d x equals to d by d x of sec tan root x. तो मेरे मन ने यही कहा, काश ये sec x होता। तो ये बेटा sec को छोड़ के, पहले फंक्शन को छोड़ के जितने फंक्शन है उसको आप एक नया वेरिएबल असाइन कर लो, t ले लो। तो क्या हो जाएगा बेटा फंक्शन?
सर ये टेन रूट एक्स होल में है कि इनटू में है सेक के?
क्या बेटा? बेटा सेक सेक का थीटा है ये, सेक का एंगल है ये।
सर वहाँ पे ब्रैकेट नहीं लगाना।
नहीं भले नहीं लगा है बट उसको एंगल माना जाएगा। अब जैसे ये साइन एक्स है तो साइन का एंगल में एंगल लगना जरूरी है क्या? नहीं भी होगा तो भी एंगल माना जाएगा।
No sir.
बोलो यस की नो?
Yes sir. Yes sir.
तो ये इसका एंगल है, है ना?
Yes sir.
और टेन के एंगल में कौन बैठा है? रूट एक्स बैठा है। क्लियर?
Yes sir.
चलिए तो d by d x of sec t, हाँ अब जान में जान आई इसको देख करके, हाँ ये जाना पहचाना है। तो d by D T ये हो गया सेक टी और यहाँ पे हो गया d t by d x. तो सेक एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है? सेक एक्स टेन एक्स। तो सेक टी का क्या हो जाएगा? सेक टी टेन टी। बोलो बेटा होगा कि नहीं होगा?
Yes sir.
और d by d x of t, तो टी की वैल्यू क्या मानी अपन ने? Tan root x, tan root x. तो चलो ये वाली पार्टी तो निपट गई, सेक टी टेन टी, क्योंकि इनका काम तो हो चुका है। तो सेक टी की वैल्यू पुट करना हो यहीं पर पुट कर दो या लास्ट में पुट कर दो। तो टी की वैल्यू टेन रूट एक्स थी into tan tan root x. ये काम तो हो चुका। अब हमको मेन इससे निपटना है। तो ये क्या है? D by d x of tan root x. तो मन क्या कहेगा? काश तुम टेन एक्स होते, मतलब अब दिक्कत कौन दे रहा है? ये दे रहा है। एक बार आप टी मान चुके हो तो आप टी नहीं मान सकते हो, इस बार आप रूट एक्स को जेड मान लो, है ना। तो लिखेंगे let root x equal to z मान लो, यू मान लो, जो मानना हो मान लो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? D by d x tan z, क्योंकि आपने रूट एक्स को <clears throat> ये मान लिया, जेड मान लिया। ये इनको ऐसे ही चलने दो। Sec of tan root x into tan of tan root x, ठीक है बेटा। और d by टिंग टोंग d z tan z, और हिसाब बराबर करने के लिए d z by d x. समझ में आ रहा बेटा?
Yes sir.
तो sec of tan root x into tan of tan root x और टेन जेड का डिफरेंशिएशन बेटा टेन एक्स का क्या होता है? सेक स्क्वायर एक्स होता है कि नहीं होता?
Yes sir. Yes sir होता है।
तो टेन जेड का क्या होगा? Sec square z. Clear?
Yes sir.
And d by d x of z, z कितना है बेटा? Root x. रूट एक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ बेटा? एक्स की पावर वन बाई टू लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता?
Yes sir.
Root x मतलब एक्स की पावर वन बाई टू, तो ये क्या बन जाएगा बेटा? Sec of tan root x into tan of tan root x sec square z. तो सेक स्क्वायर जेड की वैल्यू तो रूट एक्स थी, और चलो इसको सॉल्व करता हूँ। क्या लगेगा फॉर्मूला बेटा? एन एक्स की power n minus one. So this will be sec of tan root x tan of tan root x sec square root x one upon two x to the power, बेटा आधे में से एक जाएगा कितना बचेगा? Minus half. Yes और no?
Yes sir. Yes sir.
LCM लेके भी कर सकते हो। सो फाइनली आपका आंसर आ गया sec of tan root x tan of tan root x into sec square root x into one by two, x की पावर वन बाई टू नीचे आएगा तो अपॉन में एक्स की power one by two, जिसको मैं रूट एक्स लिख सकता हूँ।
Root x.
This is your answer.
क्लियर बेटा?
Yes sir.
So sec of tan root x, tan of tan root x into sec square root x into one by two root x. Clear बेटा?
Yes sir.
Now question number five बहुत सिंपल है। डिवीजन करोगे बेटा डिवीजन फॉर्मूले से, denominator into differentiation of numerator minus numerator into differentiation of denominator, इस तरीके से करते जाओगे। बोलो कर लोगे बेटा?
Yes sir.
इसमें मल्टीप्लाई रूल लगाना है, अगले वाले में रूट एक्स को टी ले लेना है, बाकी ये दो कंपोजिशन वाले क्वेश्चन अपन ने करा दिए हैं। क्लियर?
Yes sir.
चलिए, तो ये हमारा बेटा फॉर्मेट टू यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, जिसको हम चेन रूल भी बोलते हैं, जिसको हम टी मेथड भी बोलते हैं। ठीक है बेटा? अब अगला फॉर्मेट हमारा आता है, नेक्स्ट फॉर्मेट हमारा आता है, जिसका नाम है differentiation of implicit function, format number three.
Yes sir.
Format third type का डिफरेंशिएशन हम बोलते हैं differentiation of implicit function. Implicit function, implicit का मतलब होता है बेटा उलझे हुए, जिनको आप अलग-अलग ना कर सको। देखो अभी तक हमारे पास जो फंक्शन की कैटेगरी थी वो थी y is equal to f x, मतलब y की पार्टी पूरी यहाँ और x की पार्टी पूरी यहाँ। जैसे एग्जाम्पल में आपने लिखा y equal to three x square plus four x, तो देखिए y अकेला यहाँ है और x के पूरे टर्म यहाँ है। ये आपके पास में कैसा फंक्शन है बेटा? इम्प्लिसिट, सॉरी, ये आपके पास में सिंपल फंक्शन है, ठीक ना। ये एकदम सुलझा हुआ फंक्शन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। x और y के टर्म आपको अलग-अलग दिखाई दे रहे हैं। अब कुछ फंक्शन मैं आपको दे रहा हूं, देखिए आप उसमें x और y अलग-अलग नहीं कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दे दूं y is equal to sine of x plus y plus two x. चलिए बताइए, अब x इसके एंगल के अंदर है, क्या आप इसमें y इधर लाके और x इधर लाके इसको बना सकते हैं कि नहीं बना सकते? क्या इसमें y और x अलग-अलग कर सकते हैं आप कि नहीं कर सकते किसी हालत में?
Yes sir.
कैसे अलग कर लोगे बेटा? कहाँ से हो जाएगा अलग? नहीं हो सकता।
यस सर नहीं हो पाएगा।
नहीं हो पाएगा, ठीक है ना? तो y और x इसमें अलग नहीं हो सकते, तो ऐसे फ़ंक्शन को हम क्या बोलते हैं? इम्प्लिसिट फ़ंक्शन। क्या बोलते हैं ऐसे फ़ंक्शन को हम? इम्प्लिसिट फ़ंक्शन, जिसमें y और x अलग अलग ना हो पाए। तो ऐसे फ़ंक्शन के लिए ट्रिक देखिए, नोट करिए ऐसे फ़ंक्शन की ट्रिक। ऐसे फ़ंक्शन की ट्रिक है, आव ना देखिए ताओ, आओ ना देखिए ताओ एक मुहावरा है, इसका मतलब है ना आगे देखो ना पीछे देखो, बस कर दीजिए घाव। घाव का मतलब d by d x, differentiation कर दो, बिना कुछ सोचे आपको डिफरेंशिएशन कर देना है। आओ ना देखिए ताओ, बस कर दीजिए घाव। आइए देखते हैं क्वेश्चन से आपको समझ में आ जाएगा कि इस ट्रिक का मतलब क्या है। जैसे ये क्वेश्चन आपके पास में है, ये तो फालतू में इसने दे दिया है क्वेश्चन, ये तो सिंपल क्वेश्चन है, कोई इम्प्लिसिट जैसी इसमें चीज ही नहीं है। Two x plus three y equal to sine x, ये तो सिंपल क्वेश्चन है एकदम बच्चों वाला। देखिए टू एक्स प्लस, पहला question, two x plus three y equal to sine x. अब इसमें क्या भाई, थ्री वाई को अलग कर लीजिए तो sine x minus two x हो गया है, और वाई इक्वल टू कितना हो गया, sine x minus two x upon three हो गया, टू एक्स अपॉन थ्री हो गया। बोलिए कोई दिक्कत? अब इसमें यदि आप इसका डिफरेंशिएशन करना चाहते हैं तो वन अपॉन थ्री बाहर आ जाएगा, कांस्टेंट है, और डेरिवेटिव हो जाएगा किसका, sine x minus two x का।
नो सर.
तो लियो भाई, बच्चों वाला क्वेश्चन है ये तो। One upon three sine x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, कॉस एक्स, और टू एक्स का टू कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, एक्स का हो जाएगा वन, तो आंसर आ गया one by three cos x minus two. ये आंसर आ गया one by three cos x minus two. ये लीजिए आंसर आ चुका है cos x minus two upon three. ठीक है बेटा,
Yes sir.
तो ये तो सिंपल क्वेश्चन था, कोई इम्प्लिसिट की इसमें बात ही नहीं थी। अब ये देखिए two x plus three y equal to sine y, ये है implicit. Two x plus three y equal to sine y, question number two, two x plus three y equal to sine y. अब इसे मैं क्यों इम्प्लिसिट कह रहा हूँ, क्योंकि किसी हालत में मैं एक तरफ y और एक तरफ x नहीं बना सकता। पिछले बार में देखो मैंने एक तरफ y बना लिया था और एक तरफ x बना लिया था, तो ये फंक्शन इम्प्लिसिट नहीं था, ये कैसा था, एक्सप्लिसिट, यानी कि सुलझा हुआ, सुलझा झा झंडा। और ये फंक्शन कैसा है, इम्प्लिसिट, मतलब कि उलझा।
उलझा। अभी गाना भी आया था, तेरी बातों ने ऐसा उलझा दिया, ये वही उलझा है। तो ये उलझा हुआ फ़ंक्शन है। तो आइए इसमें डिफरेंशिएट कर देते हैं। मैंने क्या बताया, आओ न देखे ताओ, बस किए जाइए घाव। तो बस घाव कर दो, तो d by d x left में भी डी बाई डी एक्स और राइट में भी डी बाई डी एक्स। चलिए ठीक है, पहले डी बाई डी एक्स किससे निपटेगा, टू एक्स से निपटेगा, फिर d by d x three y से निपटेगा, और यहाँ पे d by d x sine y से निपटेगा। आइए सॉल्व करते हैं। टू एक्स में टू कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, एक्स का डिफरेंशिएशन वन होता है, थ्री वाई में थ्री कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, अंदर बचेगा d y by d x equal to x का इंजेक्शन, वाई का मरीज, टिंग टोंग बेल बज गई। क्या है, एक्स लेके गया, हमें वाई चाहिए है, ये लो वाई ले लो, हिसाब बराबर करो, वाई ऊपर एक्स नीचे। बोलो बेटा समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
Two plus three d y by d x equal to sine y का differentiation cos y d y by d x, ठीक है। तो टू को इधर रहने दो, cos y d y by d x, इनको भी यहाँ ले आओ, ये थ्री है प्लस में, इधर आएगा माइनस में हो जाएगा, minus three d y by d x. तो टू इक्वल टू, यदि मैं d d by d x common ले लेता हूँ तो क्या बचेगा, कॉस वाई माइनस थ्री। तो हमें निकालना था derivative d by d x, ये मल्टीप्लाई में है, डिवाइड में जाएगा, two upon cos y minus three. This may be the answer, let's check. Yes, two upon cos y minus three. Clear बेटा?
Yes sir.
क्या बन गई ट्रिक? आओ न देखिए ताओ, बस कीजिए घाव पे घाव। मतलब लेफ्ट साइड भी डेरिवेटिव और राइट साइड भी डेरिवेटिव। बाद में जाके आप डी बाई डी एक्स को कलेक्ट कर लेना, एक तरफ ले आना और आंसर निकाल लेना। कहिए बेटा बन जाएगा?
Yes sir.
Okay, so this is enough for the day. अब आप प्रैक्टिस करिए, इतने क्वेश्चन बहुत हो गए हैं आपको।
Yes sir.
मुझे अब नेक्स्ट दो एक्सरसाइज करके दिखानी है, complete 5.2 and 5.3। Done?
Sure sir.
Yes.